अब सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है हमारा basic terms of gear drive, जो कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए बहुत मायने रखता है। या आपका फाइनल एग्ज़ाम हो या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो या हाल ही में सी I T S का एंट्रेंस एग्ज़ाम आपको देनी हो तो ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है, क्योंकि यहाँ से एक दो क्वेश्चन आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे फिटर थ्योरी के। आउटसाइड डायमीटर, इसके लिए चल सबसे पहले हम लोग इस जितने भी पांच पॉइंट हैं इनको हम लोग एक फिगर की मदद से समझते हैं। फिगर में ज़्यादा बेटर से क्लियर होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आउटसाइड सर्कल, पहला पॉइंट जो था हमारा आउटसाइड सर्कल। देखिए यहाँ पे जो gear का ये टीथ है, gear के जो टीथ है इसका ऊपरी सरफेस इसको कहेंगे और ये हमारा निचला सरफेस जिसे रूट भी कहते हैं। तो ये gear का जो ऊपरी सरफेस से होता हुआ जो सर्कल गुजरता है, ऐसा कोई सर्कल होता नहीं है, ये इमेजिनरी है सारे। तो जो सर्कल बनता है उस सर्कल को कहते हैं आउटसाइड सर्कल। आउटसाइड सर्कल या एडेंडम सर्कल भी कहते हैं। एडेंडम क्या है इसको बाद में डिस्कस करेंगे। और नीचे वाले लाइन, ये जो ब्लू वाले लाइन है, इसको कहते हैं रूट सर्कल, यानी कि gear के रूट से जो सर्कल बन रहा है उसको कहते हैं रूट सर्कल। ये हो गया आउट सर्कल और ये हो गया हमारा रूट सर्कल। अब इनके बीच में जो लाइन है, इनके एकदम सेंटर पे, इनके बीच पे जो लाइन होगा उसको कहते हैं पिच सर्कल। अब समझते हैं यहाँ पे पिच, पिच क्या होता है। तो जो gear का इस पॉइंट से दूसरे gear के इस पॉइंट, यानी कि एडजेसेंट पॉइंट, एक जैसे पॉइंट के बीच की दूरी को ही हम लोग कहते हैं पिच। जैसा कि हमने थ्रेड्स में पढ़ा था वही पिच है, बस यहाँ पे टीथ आएगा, इस टीथ के इस पॉइंट से दूसरे टीथ के इस पॉइंट तक की दूरी को ही कहते हैं पिच। अब इसी तरह से एक होता है सर्कुलर पिच। सर्कुलर पिच क्या है, जब पिच सर्कल पे जो पिच मापेंगे हम लोग उसे क्यों कहते हैं सर्कुलर पिच। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा हो गया पिच सर्कल। अब इसका इस पॉइंट से दूसरे gear के इस पॉइंट तक की दूरी को ही हम लोग कहेंगे सर्कुलर पिच, जिसे डिनोट करते हैं पी से। अब देखिए आप सोच रहे होंगे इस पॉइंट या इस पॉइंट, मैंने कहा था संलग्न एडजेसेंट पॉइंट। आप यहाँ सेंटर से, इसके सेंटर से दूसरे gear का सेंटर को भी माप सकते हैं, जो कि मापना थोड़ा सा असंभव है, इसीलिए किनारा से हमने लिया। इस सेंट, इस किनारे से इस किनारे को आप माप लीजिए, ये भी क्या है, पिच है।
तो पिच सर्कल। अब यहाँ पे नेक्स्ट है बेस सर्कल। बेस सर्कल क्या होता है, gear का जो इन्वोल्यूट होता है, इन्वोल्यूट कहने का मतलब ये जो हमारा इस तरह का जो प्रोफाइल बन रहा है, इस प्रोफाइल को कहते हैं gear का इन्वोल्यूट। तो gear का इन्वोल्यूट जिस सर्कल के बेस पे बनाया जाता है उसे कहते हैं बेस सर्कल। तो बेस सर्कल पिच सर्कल के आसपास ही बीच में ही कहीं दिखाई दे सकता है आपको। तो ये है हमारा बेस सर्कल। तो पिच हो गया हमारा। अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सर्कुलर पिच। सर्कुलर पिच भी हमने कवर कर लिया। अब है एडेंडम। एडेंडम क्या है, पिच सर्कल से, पिच सर्कल से आउटसाइड सर्कल तक की रेडियल डिस्टेंस को यानी shortest डिस्टेंस को ही कहते हैं एडेंडम। यानी पिच सर्कल से ऊपर वाले भाग को कहते हैं एडेंडम आउटसाइड सर्कल तक, और पिच सर्कल से नीचे रूट सर्कल तक का दूरी को कहते हैं डेडेंडम। विड्थ ऑफ टीथ यानी कि gear का चौड़ाई कैसे मापेंगे, तो gear का चौड़ाई मापेंगे हम लोग पिच सर्कल पे ही। पिच सर्कल पे जो gear का दांत का जो चौड़ाई होता है उसे ही एक्चुअल में gear का, gear के दांत का चौड़ाई कहते हैं, ठीक है। अब है लैंड। लैंड क्या है, ये भी बहुत सिंपल है, इस फिगर में बहुत आसानी से हम लोग इसे समझ सकते हैं। ऊपर वाले आपको जो हरा वाला पोर्शन दिखाई दे रहा है, जो कि क्या होगा, gear के दांत में एक समतल भाग होगा, ठीक है। तो इस gear के सबसे ऊपर वाले जो समतल भाग होता है उसे कहते हैं टॉप लैंड, और नीचे में भी इस तरह से आपको एक समतल भाग होगा जिसे हम लोग कहते हैं बॉटम लैंड। यहाँ पे आप पीला इस फिगर में इसको समझ सकते हैं। तो टॉप लैंड और ये बॉटम लैंड हमारा जो gear का ऊपरी भाग में जो समतल हिस्सा होता है उसे ही कहते हैं टॉप लैंड, और निचला वाला समतल हिस्सा को कहते हैं बॉटम लैंड। नेक्स्ट है हमारा टूथ डेप्थ यानी कि gear का डेप्थ। तो यहाँ पे आउटसाइड सर्कल और डेडेंडम सर्कल, आउटसाइड सर्कल और डेडेंडम सर्कल तक की बीच की दूरी को ही कहते हैं हम लोग डेप्थ, ठीक है, जिसे होल डेप्थ भी कह सकते हैं। आप फिगर में समझिए, ये हमारा आउटसाइड सर्कल यानी कि एडेंडम सर्कल। दोस्तों आउटसाइड सर्कल को एडेंडम सर्कल भी कह सकते हैं और रूट सर्कल को डेडेंडम सर्कल भी कहते हैं। तो ये हमारा होल डेप्थ और वर्किंग डेप्थ यानी कि जब हम लोग gear को मेश कराते हैं gear को मेश कराते हैं तो पूरी तरह से ये कांटेक्ट में नहीं आता है, इसीलिए इनके बीच में थोड़ा सा गैप आ जाता है, इसको कहते हैं क्लियरेंस। यानी कि क्लियरेंस थोड़ा बाद में समझेंगे, तो उसको कहते हैं वर्किंग डेप्थ। अब है हमारा नेक्स्ट हमारा क्लियरेंस। क्लियरेंस क्या है, जब दो गियरों को मेश कराया जाता है इस फिगर में, तो देखिए एक gear का ये बॉटम हो गया और दूसरे gear का ये टॉप हो गया, तो उनके बीच में जो जगह रह जाती है ऑपरेशन के दौरान, जो जगह रह जाती है, इसी जगह को, इसी स्पेस को कहते हैं क्लियरेंस। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लास अच्छा लगा है। दोस्तों वीडियो अच्छा कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक के लिए जय हिंद।